सो बजट आने के लिए तैयार है और हम सब की कुछ ना कुछ उम्मीदें होती हैं, हम कुछ ना कुछ एनालाइज करते हैं कि किस सेक्टर को, किन चीज़ों को और क्या-क्या चीज़ों में बेनिफिट होगा, नुकसान हो सकता है। आज हम इस video पर उसे ही डिस्कस करेंगे। मेरी Expectations क्या हैं Budget 2024 से, और एक खतरा या शायद बहुत बड़ा खतरा मार्केट के लिए, Stock Market के लिए जो आने को तैयार है मेरी उम्मीदों के हिसाब से, वो क्या है, क्यों है, वो भी डिस्कस करेंगे। आप मुझे अपनी ओपिनियन जो है video के बाद में बताना और आपकी क्या उम्मीदें हैं और आपकी Expectations वो भी ज़रूर बता दीजिएगा। मैंने कुछ पॉइंटर्स जो हैं पिन पॉइंट किए हैं, कुछ पॉइंटर्स लिखे हैं जिससे मुझे लगता है कि ये चीज़ें जो हैं एक्सपेक्टेड है बजट में और ये चीज़ें तो होने ही वाली हैं। सबसे पहले है डिफेंस स्पेंडिंग। अब ये डिफेंस स्पेंडिंग जो है ये आम सी बात है, make in India, defence spending, ये तो होगा ही होगा, ये सबको पता है और शायद इसीलिए हमारे डिफेंस सेक्टर के stocks भी जो हैं काफ़ी बढ़ते हैं। बट इसमें जो है प्रमुख तौर पर मुझे लगता है एक नया ऐतिहासिक फैसला हो सकता है या कंटिन्यूएशन में जो है ये for a longer period of time जो है फैसला हो सकता है पोर्ट्स या defence sector through the sea. अब ये दो डिफरेंट चीज़ें हैं। लैंड तो हम जो है ध्यान देते ही हैं, बट मुझे लगता है strategical wise I don't know, ये ऑलरेडी जो है ऑब्वियसली फील्ड पर काफ़ी काम हो ही रहा होगा, बट I expect future में जो है फील्ड के अलावा, फील्ड तो क्योंकि आपके सामने है, वहां पर आपके जो है, अ, रोबोट्स वगैरह भी खड़ जाएंगे, but strategical moves will be decided over, अ, ये सी या ये जो बॉर्डर को जो समंदर या पानी, इसके ऊपर जो है कहीं ना कहीं जो है स्ट्रेटजीज बनेंगी। तो इस स्ट्रेटजी के तहत डिफेंस को बूस्ट तो मिलेगा, मेक इन इंडिया को भी बूस्ट मिलेगा, बट उसमें भी स्पेसिफिक तौर पर पोर्ट्स, पोर्ट्स को मुझे लगता है हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए। पोर्ट्स बीइंग स्ट्रेटेजिकल जो है काम, पोर्ट्स बीइंग जो है हमारे देश की डिफेंसिव, और उस पोर्ट्स में जो है हर चीज़ आएगी जो भी उस जो है फील्ड को एसोसिएट करती है। डिफेंस के तौर पर ports will be the one, या इस तरह की स्कीम्स, इस तरह के प्रपोजल्स, इस तरह की चीज़ें जो हमें कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेड हैं या मुझे एक्सपेक्टेड हैं इस आने वाले बजट से। उसके बाद है एडुकेशन स्पेंडिंग। अब हमने प्रीवियसली देखा है कि हमारी बजट की स्पेंडिंग एडुकेशन से ज़्यादा जो है देखी गई है। I don't know why, normally ये एसोसिएट हम नहीं करते हैं इंडियन बजट से या इंडियन इकोनॉमी से, बट बजट के ऊपर मुझे लगता है इस बार एडुकेशन पे ध्यान दिया जाएगा। एडुकेशन, अ, जो है उसमें सिर्फ और सिर्फ इंफ्रा या स्कूल बनाने से जो है बात नहीं बनेगी, बट स्मार्ट जो एडुकेटिंग जो है एक फ्यूचर की तरफ जाएंगे, उसमें हो सकता है आप जो है कुछ इंसेंटिव्स देना शुरू करो इंस्टीट्यूशंस को मजबूत और करना शुरू करो, ट्रांसपेरेंसी और लेकर आओ, या जो है इस तरह के जो है इस फील्ड को जो हेल्प करे, चाहे वो बुक से लेकर, चाहे वो स्टेशनरी से लेकर, चाहे वो एजुकेशन इंस्टीट्यूट से लेकर, जो एक बच्चे से लेकर बड़े तक जो है हेल्प करे, उसमें स्मार्ट एजुकेशन या कोई भी जो है नई चीज़ें जो हैं, हो सकता है एजुकेशन के साथ एआई का जो है हमें सुनना, सुनने में ज़रूर मिले, यू नेवर नो। अब ये किस लेवल तक जो है आगे बढ़ेगा या नहीं वो देखने वाली बात होगी, बट पहले से ज़्यादा जो है एजुकेशन के ऊपर जोर दिया जाएगा। और स्टॉक मार्केट के हवाले से एजुकेशन रिलेटेड stocks हैं और कई इतने अच्छे stocks हैं जहां मतलब प्रमोटर्स ने नको नाक जो है भर भर कर रखे हुए हैं। कई रिसेंट लिस्टेड भी ऐसे हैं, उन stocks में पोटेंशियल जो अनलॉकिंग हो सकती है फ्यूचर के लिए, इवन प्रेजेंट, वो अनप्रेसिडेंट हो सकती है, मतलब कमाल की हो सकती है। एजुकेशन के बिना एक देश एक्चुअल में तरक्की नहीं करता और हमारा दुर्भाग्य रहा है फ्रॉम द वेरी स्टार्ट कि हम एजुकेशन में जो है बहुत ज़्यादा जो है बजट्स या एजुकेशन में बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। इस बजट में एटलीस्ट बातें तो ज़रूर होंगी, काम फील्ड पर कितना होगा या नहीं होगा वो तो आने वाला वक्त बताएगा, बट एजुकेशन के ऊपर बहुत जोर दिया जाएगा और सिर्फ कंस्ट्रक्टिव या कंस्ट्रक्शन के ऊपर नहीं होगा, एक कंस्ट्रक्टिव जो है एजुकेशन के ऊपर काम होगा। सिर्फ ये नहीं होगा कि हम इतने स्कूल बना देंगे, इतने कॉलेज बना देंगे, बट उसके अंडरनीथ एजुकेशन मतलब जो जो समझाया जाता है, जो सिखाया जाता है, उसमें चाहे आप स्किल लेबर को इंक्लूड कर लो या स्किल्स को इंप्रूव कर लो, चाहे आप जो है नीचे से ऊपर तक जो है बच्चों के करिकुलम में जो है चीज़ें ऐड ऑन देख लो, बट उसमें एक बूस्ट एक्सपेक्टेड है और एक मेजर बूस्ट एक्सपेक्टेड है प्रीवियस सालों से। इसके बाद जो है एफएमसीजी के ऊपर, एफएमसीजी के ऊपर बहुत लोगों के बहुत जो है उम्मीदें हैं, but I personally feel directly इन्हें कोई बेनिफिट शायद ना मिले और पॉसिबली जो है एफएमसीजी के लिए यस आप इमोशंस या जो है वो कहते हैं ना हौसला बड़ा मजबूत कर सकते हो, बट प्रैक्टिकली कुछ इनके लिए होगा आई डोंट थिंक सो। और एफएमसीजी बस वही है कि एफएमसीजी के लिए ये है कि एक महीना जो है सेल्स या एक महीना जो है डिमांड कम हो सकती है, बट फिर में वो ग्रो कर जाती है। तो एफएमसीजी के लिए मैं बहुत कुछ जो है बड़ी खबरें या बड़ी चीज़ें एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, बट एग्रीकल्चर के लिए कर रहा हूँ। अब कई लोग कहेंगे कि एग्रीकल्चर अगर जो है इंप्रूव होगा तो डिमांड एफएमसीजी की अपने आप बढ़ जाएगी। यस, अगर आप इंटरलिंक्ड चीज़ों को देखो फिर तो एग्रीकल्चर इंप्रूव होगा तो ट्रैक्टर से लेकर जो है आपका जो है अच्छे जो बड़े जो है farm farmers and all that वो कुछ और स्पेंडिंग भी कर देंगे। वो इंटरलिंक करना है तो बात और है। ये मैं बेसिकली जो है फ्रंट जो है उस पर चीज़ें बात कर रहा हूँ। एग्रीकल्चर में मुझे लगता है एमएसपी जैसी चीज़ें जो हैं उन पर कॉन्सेंट्रेट किया जाएगा। नॉर्मली जो है रिसेंट टाइम्स में हमने देखा था मिनिमम सपोर्ट प्राइजेज में जो है सरकार पीछे हो रही थी, बट और जो है चीज़ें इंक्लूड की जाएंगी एमएसपी के लिए और प्रमोट किया जाएगा, फार्मर्स को इंकरेज किया जाएगा कि भाई आप ट्रेडिशनल वे से हटिए। आई वोंट बी सरप्राइज कि ट्रेडिशनली जो एमएसपी के रेट्स हैं ऑन जो है नॉट यूजुअल क्रॉप्स या जो आम चीज़ें जो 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 तकरीबन तकरीबन सारा देश उगा रहा है या मेजॉरिटी ऑफ द फार्मर्स उगा रहे हैं, उससे हटकर अनयूजुअल चीज़ों पर जिनमें डिमांड भी बहुत हाई है, उन्हें एमएसपी जो है अप टू अ सर्टेन साल सालों तक जो है uh, uh, बहुत अच्छे से जो है बढ़ा दिया जाए टू इनकरेज देम कि इस एमएसपी के इतने हाई रेट्स के लिए आप एग्रीकल्चर जो है इस चीज़ की कीजिए। आई वोंट बी सरप्राइज अगर ऐसा हो। इसके अलावा जो है और लोन्स और फ्रीबीज लोन्स की जो है और जो है इंकरेजमेंट, इसके अलावा कार्ड्स वगैरह तो इनके चल ही रहे होंगे फार्मर्स के एंड ऑल दैट, बट उनमें जो है इंटरेस्ट कम करना और जो है आपको फार्मर्स को भी एडुकेशन, ये उस एडुकेशन के साथ भी लिंक करना जो हमने प्रीवियसली पॉइंटर पर डिस्कस किया था। इसके अलावा फार्मर्स को ये बताना कि आपको नॉलेज जो लेनी है और ली जा सकती है, फ्री ली जा सकती है, उसके अगेंस्ट जो है लोन्स आप और ले सकते हैं। इवन अगर आप एग्रीकल्चर कर रहे हैं तो मे बी मे बी आपको रियल लाइफ में जो आप एजुकेशन लोन लेते हैं या लोन्स लेते हैं एंड ऑल दैट, वो और इंटरेस्ट जो है उनका काम किया जाए, उनका जो आपके प्रीवियस है उन्हें स्पैन को बढ़ा दिया जाए। बेसिकली फार्मर्स को दबा कर खुश किया जाएगा और उस खुशी में ऐसा नहीं होगा कि पूरी तरह से मतलब फ्री कर दो, नहीं, उसमें एक कंस्ट्रक्टिव चीज़ें ऐसी होनी चाहिए या होंगी आई एक्सपेक्ट, जिसमें आप कहेंगे बजट के बाद कि भाई ये स्मार्ट मूव थी, इससे जो है आपने फ़ायदे भी दिए और सरकार को जो है बोझ भी नहीं गया और आपने जो है एक्चुअली मेहनत करने वाले किसानों को जो है उनकी करवा दी बल्ले बल्ले। This is my expectation. उसके बाद जो है इनकम टैक्स के ऊपर जो है ऑलरेडी हल्ला गुल्ला चल रहा है कि रिबेट मिलेगी या आपको जो है बेनिफिट मिलेगा आम जो है रिटेल को, आम जो है हिंदुस्तानी को। वेल आई ऑल्सो एग्री कि मिल सकता है, बट वो इतना मिनिमल होगा कि मतलब उसे आप इग्नोर कर दो वो भी तब भी चलेगा। आई मीन ऐसा कुछ जो है छप्पर फाड़ वाला काम नहीं होगा। अगर जो है जो भी सरकार को मुझे लगता है इनकम टैक्स में बेनिफिट तो होगा, वो हेडलाइन में बनेगा कि सरकार ने जो है बेनिफिट दिया है आम इंसान को, आम जो है इंडियन को, कि आपको जो है इनकम टैक्स में रिबेट मिल गई है या इनकम टैक्स में आपको छूट मिल गई है, व्हाटएवर, हेडलाइन के लिए वो होगा, बट एक्चुअली प्रैक्टिकली जो है, और हाँ नंबर्स में भी होगा कि इतने लोग जो है फ्री हो जाएंगे, इससे इतने लोगों को टैक्स नहीं देना पड़ेगा, बट एक्चुअली उसका प्रैक्टिकल जो है फ़ायदा जब आप प्रैक्टिकलिटी में देखोगे उसे मिलेगा नहीं, बट हेडलाइन बनाने के लिए आपको एडवांटेज मिलेगा। तो मेरी बेसिकली इसमें जो है बहुत ज़्यादा हाई होप्स नहीं है। इसके अलावा जो है रेलवेज, रेलवेज भी ऑल नो जो है इंफ्रा भी हो गया, इसके अलावा जो है रेलवेज जो है कंस्ट्रक्ट की जाएंगी और जो है रेलवे स्टेशन पर ध्यान दिया जाएगा, रेल्स के ऊपर ध्यान दिया जाएगा और जो है कोचेज आएंगे, दिस एंड दैट, ये सब जो है नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में चलता रहेगा और चलेगा भी। बट मेजर तौर पर मुझे लगता है हाईलाइट ऑफ द बजट और highlight what I want to see is the security. अब वो सिक्योरिटी में भले ही जो है आप जो है जिस मर्जी सिस्टम्स को देख लो, जो मर्जी प्लानिंग देख लो, बट रेलवे थीम के अंडर मुझे लगता है हाईलाइट ऑफ द शो रहेगा सिक्योरिटी। और नॉर्मली क्या होता है, ये मेरी बिलीव है, हो सकता है प्रैक्टिकली मैं गलत हूं इसके ऊपर, अनाउंसमेंट्स बहुत हो जाती हैं, चाहे वो स्टेशंस की हो, चाहे वो पटरी लाइंस की हो, चाहे वो रेल्स की हो, वट एवर इट इज़, वो प्रैक्टिकलिटी में तो मतलब वो ऐसा होता है कि बाबा आदम की आज़म की ज़माने की जो है अनाउंसमेंट पता नहीं कब हुई या कब नहीं जो है इंप्लीमेंट हुई, मुझे लगता है। बट सिक्योरिटी वाला जो स्पेशली आप इसमें देखोगे ना, और आई वोंट बी सरप्राइज सिर्फ और सिर्फ जो है रेलवेज की जो है जो ट्रेडिशनल कंपनीज हैं उनके अलावा भी जो है सरकार इवन बजट में अनाउंसमेंट में ही कह दे कि दे वांट कि और जो सिक्योरिटी कंपनीज हैं, टेक्नोलॉजी वाली कंपनीज हैं, they also participate, bring new technology, बताओ हमें आकर और वी कैन इंप्लीमेंट अकॉर्डिंगली। और ये सिक्योरिटी वाला पार्ट जो है ना, इसका वॉल्यूम भी अच्छा खासा होने वाला है और इसकी इंप्लीमेंटेशन भी डेफिनेटली होगी और जल्द से जल्द होती जाएगी और ये लॉन्ग जो है करियर जो है उनका बन सकता है इस जो फील्ड में काम कर रहे हैं, इस जो चीज़ में काम कर रहे हैं, बिकॉज सिक्योरिटी इज समथिंग जिसमें हम कॉम्प्रोमाइज़ वैसे भी नहीं कर सकते और करेंगे भी नहीं। और ये है वो एक highlight of the railway package जिसमें सिक्योरिटी के लिए मुझे बहुत उम्मीदें दिख रही हैं। उसमें आप चाहे ब्रेकिंग से लेकर जो है अपने सिस्टम से लेकर जो है जो कुछ भी आप जो है ऐड कर सकते हो, बहुत ज्ञानी ज्ञानी लोग विद्यान जो है बैठे हैं वो आपको समझा देंगे, बट आपको बेसिकली उन चीज़ों के ऊपर कंसंट्रेट करना चाहिए। इसके बाद जो है इंफ्रा के ऊपर ऑब्वियसली जब इतनी सारी चीज़ें होंगी, ये भी बातें की जाएंगी कि रोड्स, रेलवेज, ये बनेगा वो बनेगा, तो इंफ्रा चलता रहेगा। बट मेरा कंसंट्रेशन सिर्फ और सिर्फ इसके ऊपर सीमेंट के ऊपर है, इवन इंफ्रा कंपनीज के ऊपर भी नहीं है। मेरा कंसंट्रेशन सिर्फ सीमेंट के ऊपर है क्योंकि सीमेंट एक स्ट्रक्चरल स्टोरी है। और जिस तरह माइंड यू, जिस तरह हो सकता है इस बजट में सीमेंट के लिए कुछ हो या ना हो, बट जब देश डेवलप कर रहा है, देश ग्रो कर रहा है, तो सीमेंट इनडायरेक्टली क्या डायरेक्टली उसका बेनिफिशियरी होगा। और जिस तरह इस सेक्टर में जो है काम चल रहा है, जिस तरह जो है कंपनीज टेक ओवर्स हो रही हैं, जिस तरह जो अपनी प्रेजेंस जो है बढ़ाई जा रही है, आई वोंट बी सरप्राइज ये जो है आने वाले जो है 10-15 सालों में जो है ये एक बार फिर से जो है बूम सेक्टर बन सकता है, बनना चाहिए। और बजट में कहीं ना कहीं इसकी प्लानिंग तो डेफिनेटली होगी। और कहीं ना कहीं जब ये बजट में चीज़ें आप अनाउंस करते हैं, जैसे रेल, रेलवे, आपका जो है इंफ्रा, पार्डन मी, आपकी रोड्स, आपकी कंस्ट्रक्शंस, इवन जो है हाउसेज एंड ऑल दैट, तो सीमेंट आपको जो है इग्नोर नहीं करना चाहिए। उसके बाद जो है एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इन्वायरमेंट सेफ्टी। इन्वायरमेंट सेफ्टी के अंडर जो है government will lay down its plan कि हम जो है ईवीज को इंट्रोड्यूस और जो है स्पीड से करेंगे, हम जो है क्लीन एनर्जी यूज़ करेंगे, हम सोलर एनर्जी को जो है प्रमोट करेंगे। तो उस रिलेटेड जो है ये सारी चीज़ें जो है जिसमें सोलर आता है, जिसमें आपकी क्लीन आती है, विंड आती है, आपकी ईवीज आती हैं, ये सारा सेक्टर जो है वो सिर्फ और सिर्फ होप्स में ही जो है बढ़ेगा। सरकार अपनी तरफ से क्या कर देगी, सरकार ज़्यादा से ज़्यादा जो है आपको डिस्काउंट्स दे देगी और वो डिस्काउंट्स जो है किसी काम के नहीं रहते हैं, क्योंकि बाहर जो अब आप जाते हो तो जो है ये car makers and all that ये अपने आप को बढ़ाते रहते हैं, इनकी प्राइसेस तो बढ़ती रहेंगी। तो एक्चुअली जो है बंदों की जो है जेब में उसका कोई बेनिफिट खास नहीं होता है, बट इन्वायरमेंट के ऊपर जो है हेडलाइन बनाने के लिए इसके ऊपर कंसंट्रेट किया जाएगा। यस, अगर आपको फ्यूचर में या इवन अभी भी जो है हाइड्रोजन बे हाइड्रोजन के ऊपर, क्लीन एनर्जी के ऊपर, आपको सोलर, आपको जो कुछ भी ईवीज के ऊपर वैल्यू बाय जो अगर मिलती हैं तो मे बी जो है आपको जो है उस पर ध्यान रखना चाहिए looking at the future. But सरकार हेडलाइन तो ज़रूर इस पर बनाएगी कहीं ना कहीं, मुझे प्रैक्टिकली इसमें बहुत ज़्यादा कुछ एडवांटेज नहीं दिखता। इसके बाद जो है पावर सेक्टर, पावर सेक्टर को तो पुश मिलना ही मिलना है, डिमांड बहुत हाई है, फ्यूचर में और ज़्यादा होनी है, तो उसका जो है एक्चुअली पुश मिलेगा जनरेशन कंपनीज को, बहुत अच्छी बात है। इसमें जो है आपके स्मार्ट मीटर्स, स्मार्ट मीटर्स के अलावा जो है सरकार का प्लान रहेगा कि हर जो है ए, ए, एक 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 जो है वो कहते हैं ना चौबीस घंटे जो है पावर मिलेगी, सबको मिलेगी, अनइंटरप्टेड मिलेगी, this and that. Again for the highlight, एक न्यूज़ जो है हाईलाइट दिखाने के लिए, क्योंकि इन एनी केस इस सेक्टर को जो है आपको बढ़ाना है और तो सरकार को केवल और केवल जो है न्यू टेक्नोलॉजी के साथ साथ जो है जनरेशन पर जोर देना है, इसके अलावा कोई अल्टरनेटिव नहीं है। हाँ, इस इस चीज़ को आप प्ले कैसे करते हो फ्यूचर के लिए, वेल जहाँ तक मुझे पता है पावर stocks हो गए एंड ऑल दैट, वो कहीं ना कहीं काफ़ी जो है वैल्यू में आपको देखेंगे, प्राइस में आपको जो है उसमें पंगा नहीं ले सकते हैं। तो best way to play this theme is, मुझे लगता है आप ये जो smart meters and all that है ना, इन पे कंसंट्रेट करो। इनमें सरकार जब जो है पॉसिबली जो है आपको चीज़ें जो है बताएगी कि आपको अल्टीमेटली हमें सबको जो है स्मार्ट मीटर पे शिफ्ट होना है, दिस एंड दैट, और इस सेक्टर में जो है आपको फ़ायदा केवल और केवल एज अ कंजम्पशन के लिए मिलेगा, बट सरकार हेडलाइन ज़रूर इसके ऊपर बनवाएगी और कोई इस पर जो है सब्सिडी मिलनी, कोई जो है आपको इसमें जो है ए, ए, एक रोड मैप मिल जाना, वेल बना बनाने को बहुत कुछ बनाएंगे, बट मेरी Expectations बहुत कुछ ज़्यादा इसमें से नहीं है। इसके अलावा जो है टूरिज्म, टूरिज्म भाई टूरिज्म ऐसी चीज़ है जो मुझे पर्सनली लगता है कि मतलब हमारे देश का जो है काया जो है पलट सकती है पूरी, और टूरिज्म के बिना आई डोंट थिंक सो कोई भी कंट्री जो है अच्छे से ग्रो कर सकती है। और इंडिया के पास तो इतना ज़्यादा पोटेंशियल है कि क्या कहें, कितना ज़्यादा पोटेंशियल है इसमें जो है। यस, हल्ला गुल्ला मचेगा, टूरिज्म को प्रमोट किया जाएगा, होटल इंडस्ट्री, आपकी travel agencies, this and that, उनमें जो है हल्ला गुल्ला मचेगा, वो चलेंगे। बट मुझे पर्सनली लगता है टूरिज्म एक इतना बड़ा जो है आपका चीज़ है जिसमें आप आपको डेफिनेटली आपको वो कह दीजिए आपको प्लेन्स को, एयरपोर्ट्स को, ट्रैवल एजेंसीज या ट्रैवल ये जो ऐप्स हैं this and that and all that, उन्हें फ़ायदा मिलता है कहीं ना कहीं। बट प्रॉब्लम हमारी देश की हमेशा से ये रही है प्लानिंग, प्लानिंग के बाद जो है उस सेफ्टी, सेफ्टी के बाद जो है इंफ्रा, इंफ्रा के बाद जो है वो एक्चुअली क्लीन, क्लीन तौर पर जो है उसे हब बनाना। तो ये सारी चीज़ें जो है अनाउंसमेंट में बहुत अच्छी लगेंगी, बट प्रैक्टिकली मुझे लगता है हर इंडिविजुअल स्टेट लेवल पर ही ये काम हो सकता है, सेंटर लेवल पर ये काम बड़ा नहीं हो सकता। और जिस तरह की आप वैल्यूज़ जो है कंपनीज में देख रहे हो, मोर और लेस तकरीबन तकरीबन सारी कंपनीज जो हैं वो अच्छी खासी चीज़ों को फैक्टर इन कर कर बैठी हैं। कई तो ऐसी ट्रैवल की कंपनीज हैं जिनके खुद के प्रमोटर्स बेचने को लगे हुए हैं। So how can you expect जो प्रमोटर जो है बेचने को लगा हुआ है वो आपके लिए पैसा बना कर देगा। तो ये इस, इस इंडस्ट्री में इतना बड़ा जो है पोटेंशियल है। मैं अगर खुद बजट बना रहा होता ना, मैं डिफेंस को जो है एक सर्टेन जो है चीज़ पर रखता कि भाई ठीक है आपका जो है बजट जो है अलॉट उस हिसाब से करो जितनी रिक्वायरमेंट है। उसके अलावा एडुकेशन और ट्रैवल को तो मतलब मैं छप्पर फाड़ कर जो है कोशिश करता कि इसे जितनी जल्दी और जितना अच्छा और जितना सच्चा जो है इस ट्रैवल को जो है हम जो है थीम के अंडर जो है बना सकें उतना जो है अच्छा। तो इसके अंडर जो है आपको कई चीज़ें जो है सुनने में मिलेंगी, बट मेरी हाई होप्स नहीं है। मुझे लगता है कि सिर्फ और सिर्फ सेंटर के लेवल पर नहीं, स्टेट लेवल पर ये काम हो सकता है ओनली एंड ओनली। और सबसे बड़ा खतरा, सबसे बड़ा बवाल, सबसे बड़ी दिक्कत, सबसे बड़ी परेशानी इस बजट में, आई डोंट थिंक सो बहुत लोगों ने एक्सपेक्ट किया होगा, बट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं और शायद पॉसिबली इस वजह से जो है हो सकता है मेरे एक्शंस भी उसे जो है उस हिसाब से जो है सपोर्ट कर रहे हों जो भी मैं कर रहा हूं। अ, मुझे लगता है कि short term capital gain, long term capital gain, इसके अलावा फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस के जो आपके क्राइटेरियाज होते हैं, सब में दखल अंदाजी दी जाएगी। बहुत लोगों को ये नहीं लगेगा ऐसा हो सकता है, बहुत लोग एग्री नहीं करेंगे, बट मेरा मानना ये है कि सरकार को अगर ये करना है, वो क्या कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। सरकार को अगर इनमें से कुछ ना कुछ करना है तो इसी बजट में करना है। दे वोंट जो है अलाउ कि आने वाले बजट में, क्योंकि इन एनी केस एक जो है सरकार जिस तरह की जो है जोड़ तोड़ की सरकार है, अगले साल रहे ना रहे किसी को नहीं पता, और दो साल के बाद तो वैसे ही तीसरे साल में कुछ करने लायक नहीं होते, चौथे पांचवें साल तो फ्री बीस का ज़माना है, तो उसके लिए पैसा भी तो जुटाना है। लॉन्ग टर्म में जो है जो दस परसेंट का कैपिटल गेन है आपका, मुझे लगता है वो पंद्रह परसेंट पर जा रहा है। And I hope I could be wrong. और ये मेरी Expectations है, ज़रूरी नहीं है जो मुझे लग रहा है वो सब कुछ पॉजिटिव हो। वो दस का पंद्रह परसेंट पे जा रहा है। शॉर्ट टर्म की एक बात चल रही थी कि आप शॉर्ट टर्म को भी जो है बिजनेस इनकम में डाल दो, वो बहुत भयानक हो जाएगा, वो बहुत भयानक हो जाएगा कि आप शॉर्ट टर्म को भी बिजनेस इनकम में डाल दो। तो मुझे लगता है वो पंद्रह परसेंट को वो बीस परसेंट पे कर दिया जाएगा, जो अभी पंद्रह परसेंट है। सो दस का वहाँ पे पंद्रह कर दिया जाएगा, पंद्रह का यहाँ पर बीस कर दिया जाएगा। और ट्रेडर्स के लिए जो आपकी जो है चीज़ें होती हैं जिसमें आपके कई टैक्सेस होते हैं, उनमें कुछ ना कुछ कर कर जो है उसे इंक्रीज़ किया जाएगा। अब किस फॉर्म में क्या उस पर कितना राइज करना है, क्या गेन करना है, वो अपने को नहीं पता। I am not expert on this. मुझे लग रहा है उस पर भी कुछ जो है एडिशन जो है एड ऑन होगा, जिसमें आप कहेंगे कि आपको चार्जेस, अगर आप फ्यूचर्स एंड ऑप्शन या बिजनेस के तौर पर देख रहे हो, आपको टैक्सेस ज़्यादा लगेंगे। और मुझे लगता है शायद इसी चीज़ की जो है कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेशन लोगों को नहीं है।
और अगर ये चीज़ आती है तो बाज़ार तो रिएक्ट करेगा और ऐसा रिएक्ट करेगा जो लोग बाहर बैठे हैं उनके लिए अपॉर्चुनिटी ज़रूर होगी और जो लोग मार्केट में हैं वो एक बार तो डरेंगे। अब कई लोग कहते हैं कि अगर इन, अगर आपकी मार्केट के लिए इन टैक्सेस को या शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म जो है उसे छेड़ा ही ना जाए, ये मार्केट के लिए बहुत बढ़िया है। बट मुझे लगता है अगर मैं सेकेंड ईयर तक नहीं सोच सकता कि ये होगा, अगर कुछ होना है इस बजट में होकर रहेगा। मेरी Expectations है, नहीं हुआ तो भाई बल्ले बल्ले सबकी जो है, तो मार्केट के लिए तो कुछ ना होना तो अच्छा होने के बराबर शुरू हो गया है, पता नहीं कैसे। मैं तो अक्सर जो है लोगों को सुनता हूँ कि कुछ नहीं होना वो आपके लिए पॉजिटिव है। मैंने नहीं सुना कि जो है कि कब से जो है हम जो है ये मानते हैं या एक्चुअली ये होता है कि कुछ ना हो तो ही ज़्यादा अच्छा है। ये अपने आप को समझाने वाली बातें होती हैं। बट ये था वो एक बड़ा मेजर खतरा भी जो मुझे एक एक्सपेक्टेशन के तौर पर इस बजट से है। आप एग्री डिसएग्री कर सकते हो, आप भी फ्री हो, मैं भी फ्री हूँ, उस हिसाब से हमने बोला। और स्टॉक का नाम हम नहीं ले सकते, नहीं तो आई वुड हैव बीन जो है बहुत आराम से I would have taken names also, but you know we can't take names. But ये थी मेरी बजट की Expectations और चैनल के मेंबर्स को कुछ ना कुछ कभी ना कभी जो है बातें पहुँचती रहती हैं। और आप लोग जो है ये अगेन जो भी मेंबर बन रहा है, नहीं बन रहा, that is up to you. I personally feel अगर आप क्रिएटर को सपोर्ट करना चाहते हो तो चैनल की मेंबरशिप जरूर ज्वाइन करो, किसी लालच की वजह से नहीं, केवल क्रिएटर को सपोर्ट करने के लिए। और बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। और आप एग्री करते हो, डिसएग्री करते हो, आपके पॉइंटर्स कमेंट सेक्शन में बता देना। कुछ गलतियां, कुछ मिस्टेक्स हो गई होंगी, डेफिनेटली हो गई होंगी, उसके लिए हाथ जोड़कर पहले ही माफी। और हमेशा इस चैनल पर एज अ टीम पार्टिसिपेट कीजिए, ऐसा नंबर नहीं। धन्यवाद, टेक केयर, बाय बाय।